multithreading के कॉन्सेप्ट में अब हम बात करने वाले हैं sleep method के बारे में कि कब अपने को sleep method को यूज करना है, इसके बारे में भी प्रैक्टिकली हम इस पर्टिकुलर वीडियो में समझेंगे। जब मान चलिए कोई थ्रेड कोई ऑपरेशन परफॉर्म करा रहा है, उस समय हम चाहते हैं कि थ्रेड कुछ समय के लिए कोई भी ऑपरेशन ना करे, it means वो स्लीप मोड में चला जाए। जैसे कोई थ्रेड एग्जीक्यूट हो रहा है और वहाँ पर हम करें कि थोड़ा देर के लिए थ्रेड को वेट करे या रेस्ट करे, तो उस समय में हम थ्रेड को वहाँ पर sleep method को यूज करेंगे। कैसे, तो चलिए इसको विद प्रैक्टिकली समझने की कोशिश करते हैं। और इस sleep method से रिलेटेड हम एक होल नॉर्मल सी इंट्रोडक्शन, मतलब एक mini type kind of project में आपको डेमोन्स्ट्रेट कर दूंगा, जिससे रियल टाइम सिनेरियो बेसिस आपको प्रॉपर समझ आएगा, वो भी कर दूंगा। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पर एक हम क्लास क्रिएट करते हैं और यहाँ पर आते हैं न्यू पे, क्लास पे आते हैं और सिंपली इसको नाम देते हैं क्लास स्लीप टेस्ट। इस पर्टिकुलर क्लास का हम यहाँ पर नेम दे देते हैं। ओके, इसके अंदर हम मेन मेथड को डिक्लेयर कर देते हैं, तो यहाँ से हमारा ये मेन मेथड हो गया। मेन मेथड डिक्लेयर करने के बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर स्लीप रिलेटेड ऑपरेशन को परफॉर्म कराते हैं। हम जानते हैं कि अगर हम कोई भी थ्रेड अगर नहीं दे रहे तो वहाँ पर हमारा एक मेन थ्रेड एग्जीक्यूट होता है, उसी के अंदर हम ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं। यहाँ पर एक इसका एक मेन थ्रेड बाय डिफॉल्ट चलता रहता है इंटरनली। अगर हम कोई भी थ्रेड नहीं क्रिएट करते तब भी एक मेन थ्रेड क्रिएट करता है, तो उसी पे हम ऑपरेशन परफॉर्म कराते हैं। अगर आप कहें तो मैं उसका आपको नेम भी दिखाता हूँ, थ्रेड डॉट करंट थ्रेड हो गया, तो ये अपने को यहाँ से करंट थ्रेड यहाँ से मिल जाएगा। ओके, अब इस करंट थ्रेड का नेम क्या है मैं वो आपको दिखाता हूँ। अगर बाय डिफॉल्ट आप कोई भी थ्रेड नहीं क्रिएट करते, यहाँ पर इंटरनली सिस्टम जो हमारा एक थ्रेड क्रिएट करता है, इसका नाम होता है main thread. T dot get name यहाँ से हम कर देंगे बेसिकली, तो ये अपने को मेन थ्रेड दिखाएगा। ओके, तो यहाँ से थ्रेड का नेम चला आएगा। Then हम क्या काम करते हैं, जैसे अपने को थ्रेड का नेम दिखाया उसके बाद हम चाहते हैं कि जैसे थ्रेड नेम प्रिंट करा दे तो हम चाहते हैं कि थोड़ा देर थ्रेड हमारा रेस्ट करे, तो यहाँ पर यूज हम करेंगे स्लीप, और जो होता है मिली सेकेंड में लेता है। ओके, तो यहाँ पर हम 5000 कर देते हैं, मतलब क्या होगा, ये 5000 टाइम के लिए वेट करेगा। और यहाँ से अपने को एक्सेप्शन को थ्रो करना पड़ेगा। ओके, इंटरप्टेड टाइप के एक्सेप्शन को ये थ्रो करेगा। देखिए इंटरप्टेड एक्सेप्शन टाइप को यहाँ से थ्रो करेगा। Then इसके बाद हम चाहते हैं कि जैसे ही हमारा गेट नेम प्रिंट हो जाए, मतलब थ्रेड नेम प्रिंट हो, उसके बाद अगेन हम एक नेम प्रिंट करना चाहते हैं आफ्टर 5 सेकेंड। तो यहाँ पर सिंपली हम वो नेम दे देते हैं श्याम। जैसे ही श्याम नेम हमारा प्रिंट हो जाए, अगेन हम चाहते हैं थ्रेड जो हमारा है कुछ सेकेंड के लिए पर्टिकुलर स्लीप हो जाए, जो कि हमारा होगा 3 सेकेंड, तो यहाँ से हमने दे दिया। अगेन यहाँ से हम एक नेम दे देते हैं। ओके, तो हमारे यहाँ से नेम दे दिए पर्टिकुलर, और इस नेम को हम दे देंगे सिंपली यहाँ से संगम। चाहते हैं जैसे ये नेम प्रिंट हो जाए, then यहाँ से हम थोड़ा देर के लिए रेस्ट कर ले, it mean sleep mode में उसको हम डाल देते हैं। ओके, तो इसके लिए यहाँ पर हम 4000 देते हैं, it means 4 second के लिए हो गया। Then यहाँ से हम एक अगर नेम देते हैं और इस नेम को हम देते हैं सिंपली शिल्पी।
ओके, ये हमारा नेम हो गया। तो देखिए इस तरीके से हम थ्रेड में स्लीप मेथड को यूज कर सकते हैं। कैसे स्लीप, तो राइट क्लिक करते हैं, यहाँ से रन है जावा प्रोग्राम पर आते हैं और यहाँ से वेट करते हैं। ओके, तो देखिए यहाँ से हमारा मेन थ्रेड हो गया। देखिए फाइव सेकेंड के लिए फिर वेट करेगा, देन ये श्याम नेम प्रिंट करेगा, देन ये थ्री सेकेंड के लिए वेट करेगा, देन संगम नेम प्रिंट करेगा, संगम नेम के बाद ये फोर सेकेंड वेट करेगा, देन ये शिल्पी नेम करेगा, देन इसका एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरीके से कोई भी अगर ऑपरेशन परफॉर्म करा रहे हैं, उस मीन वाइल जाते हैं कि थ्रेड हमारा थोड़ी देर के लिए रेस्ट कर ले, वेट करे, तो उस समय हम स्लीप मेथड को यूज करेंगे। ओके, इसके अगर कोई हम चाहते हैं थ्रेड को इंटरप्ट करने के लिए, तो कैसे थ्रेड को इंटरप्ट करेंगे ये बारे में भी हम पर्टिकुलर वीडियो को होल एक्सप्लोर करेंगे नेक्स्ट आने वाले अपकमिंग वीडियो में विद प्रैक्टिकली की। जैसे कि यहाँ पर थ्रेड एग्जीक्यूट हो रहा है, ये स्लीप मोड में हो गया, अब स्लीप मोड को जगाना है तो इसको अपने को इंटरप्ट करना पड़ेगा, तो कैसे इंटरप्ट करेंगे ये हम नेक्स्ट जानेंगे विद प्रैक्टिकली।